हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ गाजर मूली मिर्ची के अचार की रेसिपी। और ये अचार इंस्टेंट बनने वाली है, तुरंत आप इसे बना के खा सकते हैं या महीनों स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा और बहुत जल्दी ये बन जाता है। इसे बनाने के लिए आपको कोई स्पेशल मसाले की ज़रूरत नहीं है। एक बार देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, यह अचार की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं गाजर मूली मिर्ची की अचार। सबसे पहले यहाँ पे गाजर मूली मिर्ची तीनों को साफ़ करके ले लिए हैं। गाजर मूली को हम लंबा लंबा कट कर लिए हैं और अब इसे हम एक दो घंटे के लिए धूप में रख देते हैं। इसे सुखाना बहुत ज़रूरी है, इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे हम इसे धूप में रख दिए थे दो घंटे के लिए, ये अच्छे से सूख गया है। और मिर्ची में हम हल्का सा कट लगा दिए हैं ताकि मसाले अंदर तक जा सके। इसे अच्छे से सुखा ज़रूर लीजिएगा। अगर धूप नहीं आ रहा है ना तो आप इसे पंखे के नीचे अच्छे से फैला के रख दीजिए, इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और अब गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाए हैं, कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच काला सरसों। हमें एक मसाला बनाना है अचार के लिए, तो दो चम्मच काला सरसों और दो चम्मच यहाँ पे सौंफ डालेंगे। आधे चम्मच मेथी डालिएगा, मेथी ज़्यादा नहीं डालिएगा नहीं तो अचार में करवाहट आ जाएगा थोड़ा सा। और आधा चम्मच हम यहाँ पे ब्लैक पेपर डाले हैं। इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिए। गैस का फ्लेम यहाँ पे आप स्लो रखिएगा, मीडियम भी नहीं रखिएगा, नहीं तो ये मसाले बहुत जल्दी जलने लगते हैं। इसके ऊपर काला सा कलर आ जाएगा, तो वो कलर नहीं चाहिए हमें। तो यहाँ पे हम इसे थोड़ी देर भून लिए हैं। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे अजवाइन। तो यहाँ पे एक चम्मच से थोड़ा सा कम अजवाइन डाले हैं। अजवाइन को लास्ट में डालिएगा, ये बहुत जल्दी भुना जाता है। तो लास्ट में इसे डाल के थोड़ी देर भून के हम गैस बंद कर देंगे। इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। और ये जब ठंडा हो जाएगा तो इसे हम दरदरा सा पीस के पाउडर बना लेंगे। आप चाहे तो इसे कूट भी सकते हैं। और यहाँ पे सेम कढ़ाई में हम डालेंगे सरसों तेल। तो अचार में थोड़ा सा ज़्यादा तेल रहे तो अच्छा लगता है, पर आप कम तेल भी ले सकते हैं। और अचार सरसों तेल में ज़्यादा अच्छा बनता है तो सरसों तेल ही लीजिएगा। अगर आपको पसंद नहीं है तो कोई और तेल ले सकते हैं। और यहाँ पे तेल हल्का सा गर्म हो गया है, इसे एकदम से जलाना नहीं है हमें। हल्का सा इसमें से आपको लगे कि धुआं निकल रहा है तो गैस को बंद कर दीजिए। यहाँ पे हम गैस बंद कर दिए हैं। और ये मसाला जो भुने थे उसे हम मोटा मोटा पीस लिए हैं। आप देख सकते हैं एकदम महीन नहीं है। आप चाहे तो महीन पाउडर भी बना सकते हैं, आपको जैसा पसंद है उस हिसाब से इसे कूट लीजिए या पीस लीजिए। और गैस हम बंद कर दिए हैं। तेल हल्का सा ठंडा हो गया है तो इसमें हम डाले हैं आधा चम्मच कलौंजी और थोड़ा सा अजवाइन डाले हैं।
और अब इसमें हम डालेंगे हींग, एक चौथाई चम्मच के करीब इसमें हींग डालेंगे और एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। इससे बस अचार का कलर बहुत सुंदर आ जाएगा, तीखा बिल्कुल नहीं होगा। और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाले हैं। ये डेढ़ चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे आमचूर का पाउडर। आमचूर के पाउडर से अचार में एक खट्टापन आएगा, तो आप इसे ज़रूर डालिएगा। अगर आप आमचूर पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो एक बड़े नींबू का जूस या दो ढाई चम्मच के करीब इसमें नींबू का जूस डाल दीजिएगा। यहाँ पे मसाले को हम मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें ये गाजर मूली मिर्ची डाल देंगे। तो पूरे गाजर मूली मिर्ची को हम इसमें डाल देते हैं। इसे अच्छे से सूखा ज़रूर लीजिएगा, अगर इसमें थोड़ा सा भी पानी रहा ना तो ये अचार ख़राब हो जाएगा, इसलिए इसे अच्छे से ज़रूर सुखा के डालिएगा। और अब इसमें हम डाल लेंगे वो मसाले जो पहले भून के बनाए थे। तो ये पूरा मसाला हम इसमें नहीं डालेंगे, ढाई चम्मच के करीब इसमें हम मसाला डालेंगे। अगर पूरा डाल देंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, तो आप अपने पसंद के अनुसार इसमें ये मसाले डाल लीजिए। हम यहाँ पे ढाई चम्मच डाले हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे नमक डाल लेंगे, तो टेस्ट के अनुसार यहाँ पे नमक डाल लीजिए। अचार में थोड़ा सा नमक ज़्यादा रहे तो अच्छा लगता है, चटपटा लगता है। तो यहाँ पे हम नमक भी डाल दिए हैं और बस अब इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है और गाजर मूली मिर्ची की अचार बनके तैयार है। बहुत जल्दी बन जाता है, आपको 10 मिनट भी नहीं लगेगा ये अचार बनाने में। और आप इसे बना के महीनों तक खा सकते हैं। इसे फ्रिज में भी रखने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे बाहर रखिए, ये ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। और यहाँ पे ये अच्छे से मिक्स हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसे एक कांच के जार में रख लेते हैं। अचार को कांच के जार में रखेंगे ना तो उसका लाइफ बढ़ जाता है, जल्दी ख़राब नहीं होता है। और अचार जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए तभी आप इसे बंद कीजिएगा। तो यहाँ पे पूरे अचार को हम इस जार में रख लेते हैं। गाजर मूली मिर्ची के अचार पूरी तरह से बनके तैयार है। आप इसे महीनों रख सकते हैं, ये ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। बस इसे पानी से दूर रखिएगा, अचार को कभी हाथ से नहीं छुइएगा। और जो भी चम्मच आप यूज करेंगे अचार को निकालने के लिए, वो चम्मच बिल्कुल सूखा हुआ होना चाहिए, उसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं लगा हुआ होना चाहिए। तो ये अचार बहुत दिन तक चलेगा, ख़राब नहीं होगा। अगर बच गया तो ये इतना टेस्टी लगता है ना कि ये बचेगा ही नहीं, आप बनाते जाएंगे और ख़त्म होता जाएगा। तो आप बनाइएगा, आसान रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाता है। और ये अचार पराठे पूरी सबके साथ अच्छा लगता है, आप किसी के साथ भी खा सकते हैं, आपके खाने का टेस्ट बढ़ा देगा। तो एक बार बनाइएगा और बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।